हेलो एवरीवन, स्वागत है आप लोगों का मेरे यूट्यूब चैनल LWD Job में। RPSC ने तीन बड़ी भर्तियों के नोटिफिकेशन जारी किए हैं, जिसमें ऑल इंडिया कैंडिडेट अप्लाई कर सकते हैं। बिल्कुल Permanent government job रहने वाली है। सैलरी जो है काफ़ी अच्छी रहेगी। लेवल 12 और लेवल 14 के अकॉर्डिंग अलग-अलग पोस्ट वाइज सैलरी है। तो आप मान सकते हैं आपकी सैलरी जो है 34,800 से लेकर 78,000 से भी अधिक रहेगी। तो नोटिफिकेशन में सारी चीज़ें चेक करेंगे। तीनों ही नोटिफिकेशन के बारे में इस वीडियो में बताया जाएगा। अंत तक वीडियो के देखिए। और इसमें जो है आप किसी भी राज्य के कैंडिडेट आवेदन कर सकते हैं। आपकी न्यूनतम उम्र 21 वर्ष और अधिकतम 40 वर्ष होनी चाहिए। क्वालिफिकेशन चेक करेंगे, चलिए देख लेते हैं। सबसे पहले ऑफिशियल वेबसाइट पर आना है। तो सबसे पहले जो है ऑफिशियल वेबसाइट पर चले आए पब्लिक सर्विस कमीशन rajasthan की, और इसमें तीनों ही नोटिफिकेशन 2 सितंबर को जारी किए हैं। सबसे पहला जो है नोटिफिकेशन डिटेल में एडवर्टीजमेंट है। समूह अनुदेशक या सर्वेयर या सहायक शिक्षुता सलाहकार ग्रेड सेकंड का पद है। इसमें कुल 68 पदों पर vacancy आई है। नेक्स्ट जो विस्तृत विज्ञापन जारी किया गया है 2 सितंबर का ही, rajasthan राज्य एवं अधीनस्थ सेवाएं, इसमें कुल 733 पदों पर vacancy आई है। राज्य सेवाओं में 346 पद और अधीनस्थ सेवाओं में 387 पदों पर। तीसरा जो नोटिफिकेशन है असिस्टेंट फिशरीज डेवलपमेंट ऑफिसर के कुल 8 पदों पर vacancy है। ये सभी पद जो है स्थायी हैं, Permanent vacancy है सभी। ठीक है, आप देख सकते हैं सभी पद जो है स्थायी हैं। अब एक एक करके जो है वो जान लेते हैं। सबसे पहले जो है हम देखेंगे rajasthan राज्य एवं अधीनस्थ सेवाओं में राज्य सेवाओं के अंतर्गत 346 पद हैं कुल 733 पदों में से। इसमें आप देखें rajasthan परिवहन सेवा के अंतर्गत vacancy है, rajasthan समेकित बाल विकास सेवा, rajasthan देवस्थान सेवा, ग्रामीण विकास सेवा, महिला विकास सेवा, rajasthan श्रम कल्याण सेवा, rajasthan आबकारी सामान्य शाखा सेवा, rajasthan आबकारी सेवा, अल्पसंख्यक मामलात सेवा, rajasthan राज्य कृषि सेवा विपणन अधिकारी। सभी में सैलरी आपकी लेवल 12, लेवल 14 के अकॉर्डिंग रहने वाली है। ठीक है, दूसरा यहाँ देखें rajasthan प्रशासनिक सेवा में यहाँ पदों की संख्या भी है 28 है। rajasthan पुलिस सेवा में 50 पद हैं, rajasthan लेखा सेवा में 109 पद हैं, rajasthan सहकारी सेवा में 12 हैं, rajasthan नियोजन सेवा, कारागार सेवा, उद्योग सेवा, राज्य बीमा सेवा, वाणिज्यिक कर सेवा, खाद्य एवं नागरिक रसद सेवा और rajasthan पर्यटन सेवा। ठीक है, इसमें भी जो सैलरी है ये सभी आप देखें लेवल 12 और लेवल फोर्टीन के अकॉर्डिंग है। तो काफ़ी अच्छी सैलरी तो आपकी बनेगी इसमें। अधीनस्थ सेवाओं में 387 पद हैं। सेवा का नाम है rajasthan देवस्थान अधीनस्थ सेवा, ठीक है। एसए और एनएसए में पदों की संख्या भी अलग-अलग है। आप फॉर्म अप्लाई करेंगे तो आप जो है इसमें ये ज़रूर अंकित करेंगे। अभी क्वालिफिकेशन बाकी सारी डिटेल में इंफॉर्मेशन अभी देखेंगे। rajasthan सहकारिता अधीनस्थ सेवा, rajasthan सहकारिता अधीनस्थ सेवा एसए और एनएसए, और इसी में rajasthan तहसीलदार सेवा, आबकारी अधीनस्थ सेवा, उद्योग अधीनस्थ सेवा, वाणिज्यिक कर अधीनस्थ सेवा, खाद्य एवं नागरिक रसद अधीनस्थ सेवा, ठीक है, rajasthan समेकित बाल विकास अधीनस्थ सेवा, rajasthan सामाजिक न्याय एवं अधिकारिता अधीनस्थ सेवा, परिवीक्षा एवं कारागृह कल्याण अधिकारी, सामाजिक सुरक्षा अधिकारी, सामाजिक न्याय और अधिकारी अधिकारिता अधीनस्थ सेवा, जिला परिवीक्षा समाज कल्याण अधिकारी का पद है, श्रम कल्याण अधीनस्थ सेवा और राज्य कृषि विपणन विभाग अनुभाग से कनिष्ठ विपणन अधिकारी, rajasthan अल्पसंख्यक मामलात अधीनस्थ सेवा प्रोग्रामर ऑफिसर की vacancy, ठीक है। तो ये दो देखें, इसमें जो है vacancy नहीं है। rajasthan श्रम कल्याण अधीनस्थ सेवा में कोई पद नहीं है और rajasthan अल्पसंख्यक मामलात अधीनस्थ सेवा में भी कोई पद नहीं है, ठीक है। यहाँ पर भी आप देखें, यहाँ मैंने बोल दिया है, यहाँ पर जो है पदों की संख्या यहाँ नहीं है, यहाँ पर नहीं है, ठीक है। यहाँ थोड़ा मिस्टेक हुई है, इसमें नहीं है, सेवन से लेकर इलेवन तक, ठीक है। बाकी सैलरी जो है लेवल अधीनस्थ सेवाओं के अंतर्गत तो लेवल टेन और लेवल इलेवन के अकॉर्डिंग सैलरी है, और राज्य सेवाओं के अंतर्गत तो लेवल ट्वेल्व और लेवल फोर्टीन सैलरी, ठीक है। अब देख लेते हैं कि इसमें क्वालिफिकेशन क्या मांग रहे हैं। तो 21 से 40 वर्ष तो उम्र है, मैंने आपको बता दिया, किसी भी राज्य के कैंडिडेट हैं आप, 21 से 40 वर्ष तक के कैंडिडेट आवेदन कर सकते हैं। यहाँ केवल डिग्री चाहिए आपकी, ठीक है। ग्रेजुएशन आपकी complete हो या फिर लास्ट ईयर में अगर हैं तो भी आप अप्लाई कर सकते हैं। जब आप एग्ज़ाम देंगे, क्योंकि एग्ज़ाम के द्वारा ही सिलेक्शन होगा, तो एग्ज़ाम का जैसे ही result आ जाता है उससे पहले आपकी जो है डिग्री complete होनी चाहिए। यहाँ देखिए, उक्त पदों की आप अपेक्षित शैक्षणिक अर्हता के अंतिम वर्ष की परीक्षा में सम्मिलित हो चुका है या सम्मिलित हो रहा है वाला व्यक्ति भी आवेदन करने के पात्र होगा, किंतु उसे आयोग द्वारा आयोजित मुख्य परीक्षा से पहले शैक्षणिक अर्हता अर्जित करने का सबूत देना होगा, ठीक है। तो आपकी जो है मार्कशीट आ जानी चाहिए।
तीनों ही नोटिफिकेशन में उम्र सीमा यही रहेगी, इक्कीस से चालीस वर्ष जनरल कैटेगरी के लिए। आप किसी भी राज्य के कैंडिडेट हैं, अगर rajasthan राज्य के कैंडिडेट हैं, एससी, एसटी, पिछड़ा वर्ग, अति पिछड़ा वर्ग, आर्थिक रूप से कमजोर वर्ग के पुरुष, तो पाँच वर्ष की छूट रहेगी और वहीं महिला को दस वर्ष की छूट रहेगी। सामान्य अनारक्षित वर्ग की महिला को भी जो है पाँच वर्ष की छूट है जनरल कैटेगरी की, ठीक है। आप किसी भी राज्य की कैंडिडेट हैं, भले ही rajasthan की हैं या rajasthan से अन्य राज्य की। विधवा एवं विच्छिन्न विवाह महिला की अधिकतम आयु सीमा नहीं है, नो अपर एज लिमिट। तो क्वालिफिकेशन बता दी मैंने आपको, सैलरी बता दी, आयु आपको बता दी, रिटन एग्जाम होगा, syllabus जो है बिल्कुल आ, इसमें आप लोगों को देखते हैं नीचे syllabus जो है है या नहीं। यहाँ देखिए जनरल कैटेगरी पिछड़ा वर्ग के क्रीमीलेयर, अति पिछड़ा वर्ग के क्रीमीलेयर अभ्यर्थी छः सौ रुपये आवेदन शुल्क रहेगा। आरक्षित वर्ग एस सी एस टी, पिछड़ा वर्ग, अति पिछड़ा वर्ग जो है चार सौ रुपये रहेगा। ई डब्ल्यू एस सहरिया क्षेत्र के कैंडिडेट, दिव्यांगजन सबका चार सौ रुपये यहाँ पर फीस रहने वाली है। स्कीम ऑफ एग्जामिनेशन पहले प्री होगा फिर मेंस होगा। प्री में जो है जनरल नॉलेज और जनरल साइंस 200 मार्क्स की पूछी जाएगी और फिर जो है मेंस आपका होगा आपके सब्जेक्ट से रिलेटेड, ठीक है, या आपकी पोस्ट से रिलेटेड, जिसमें paper one general studies one, general studies second, general studies third है paper थर्ड, और उसके बाद जनरल हिंदी और जनरल इंग्लिश, ठीक है, सबके 200, 200, 200, 200 मार्क्स, ठीक है। उसके बाद जो है personality and viva voce examination होगा। syllabus का पैटर्न जो है वो क्या रहेगा, तो ये आप लोगों को ऑफिशियल वेबसाइट पर चेक करना होगा। फॉर्म फिल कर लें आप और उसके बाद जो है चेक करते रहें, जैसे ही syllabus जारी होता है मुझे सूचना मिलती है आप लोगों को बता दिया जाएगा, ठीक है। ऑफिशियल वेबसाइट का लिंक आप लोगों को इसी वीडियो के नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगा, आप लोग अप्लाई कर सकते हैं। अब नेक्स्ट जो यहाँ पर समूह अनुदेशक सर्वेयर सहायक शिक्षुता सलाहकार ग्रेड सेकंड का जो पद है, जिसमें कुल 68 पदों पर vacancy है, कैटेगरी वाइज जो अलग अलग है, इसमें नॉन शेड्यूल एरिया 63 हैं और 5 शेड्यूल एरिया के हैं, ठीक है। इसमें क्वालिफिकेशन क्या मांग रहे हैं, क्वालिफिकेशन इसमें जो है या तो ट्वेल्थ आपकी complete है और ट्वेल्थ अगर फिजिक्स केमिस्ट्री मैथमेटिक्स में है, साथ में डिग्री आपकी टेक्नोलॉजी या इंजीनियरिंग में है तो अप्लाई करें। इसमें अनुभव भी जो है मांग रहे हैं, ठीक है, तीन साल का, पाँच साल का। डिग्री इन टेक्नोलॉजी इंजीनियरिंग में तीन साल का है, diploma in engineering technology advance diploma इसमें पाँच साल का है। अगर आपने नेशनल ट्रेड सर्टिफिकेट है आपके पास तो इसमें आठ साल का अनुभव है, ठीक है। और इसमें सैलरी जो है लेवल ट्वेल्व के अकॉर्डिंग रहेगी, इक्कीस से चालीस वर्ष के कैंडिडेट आवेदन कर सकते हैं। सभी में समान रहेगा, आयु सीमा में छूट, एप्लीकेशन फीस तीनों में समान रहेगी, तीनों ही नोटिफिकेशन में। नेक्स्ट जो हम देखने वाले हैं Assistant fisheries development officer के आठ पदों पर vacancy है और इसमें पाँच vacancy नॉन शेड्यूल एरिया और तीन vacancy शेड्यूल एरिया की है। पूरा नोटिफिकेशन पढ़ना है आपको अगर आप आवेदन करेंगे। इसमें मास्टर डिग्री आपकी फिशरीज साइंस या एमएससी जूलॉजी से जो भी कैंडिडेट हैं वो भी आवेदन कर सकते हैं, ठीक है। इसमें जो है आप मास्टर डिग्री हैं एमएससी जूलॉजी में या फिर फिशरीज साइंस में, उसके साथ में आपके पास कंप्यूटर का कोई भी डिग्री डिप्लोमा, कोई भी डिग्री डिप्लोमा, ठीक है, डिग्री डिप्लोमा या सर्टिफिकेट इन कंप्यूटर साइंस या कंप्यूटर एप्लीकेशन, या फिर rajasthan में आर एस सी आई टी होता है, ये भी है, तो भी आप आवेदन कर सकते हैं। पे मैट्रिक लेवल इलेवन के अकॉर्डिंग इसमें सैलरी रहेगी। न्यूनतम इक्कीस से चालीस वर्ष उम्र और आयु सीमा में छूट जो है वही रहेगी, बिल्कुल समान। एप्लीकेशन फ़ीस भी सभी में समान है। सामान्य वर्ग के कैंडिडेट सिक्स हंड्रेड रुपीज़ रहेंगे और आरक्षित वर्ग फोर हंड्रेड रुपीज़ है सभी के लिए, दिव्यांगजन के लिए भी, ठीक है। इसमें जो है जीके rajasthan का और आपके सब्जेक्ट में ये आपके जो है syllabus है। अब देख लेते हैं last date क्या है। तो आप यहाँ पर देखें, rajasthan राज्य एवं अधीनस्थ सेवाओं के लिए फॉर्म की जो अंतिम तिथि है, इसमें जो last date है उन्नीस सितंबर से लेकर अठारह अक्टूबर, अठारह अक्टूबर last date है। बारह बजे तक आप आवेदन कर सकते हैं। ये ऑफिशियल वेबसाइट का लिंक है। दूसरा, समूह अनुदेशक सर्वेयर सहायक शिक्षुता सलाहकार ग्रेड सेकंड, इसकी जो last date है सत्रह सितंबर से लेकर सोलह October. Next, assistant fisheries development officer की last date ध्यान में रखनी है, कहीं ऐसा ना हो कि आप लोग आवेदन करना चाहें और last date निकल जाए। इसमें last date ग्यारह सितंबर दो हज़ार चौबीस से दस अक्टूबर दो हज़ार चौबीस। तीनों की last date अलग-अलग है। आयु सीमा इक्कीस से चालीस वर्ष समान है, आवेदन शुल्क भी समान है, क्वालिफिकेशन भी अलग-अलग है और सैलरी भी जो है अलग-अलग दी हुई है, ठीक है। नोटिफिकेशन चेक करने के लिए RPSC की ऑफिशियल वेबसाइट पर आना है। यहाँ पर आप लोगों को लेफ्ट साइड में रिक्रूटमेंट एडवर्टीजमेंट नज़र आएगा, इस पर आप लोग क्लिक कर लें। नेक्स्ट जो आपके सामने पेज ओपन होगा तो दो सितंबर को तीनों नोटिफिकेशन जारी किए गए हैं, वो आपको यहीं पर मिल जाएगा। Serial number one, two and three, ठीक है। यहाँ पर लिंक दिए हुए हैं, डाउनलोड करने का ऑप्शन है, इस पर डाउनलोड करके आप लोग पूरा नोटिफिकेशन चेक करें। Thank you.